नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं ग्रैंड Dharma Sanmarg. आज हम उन पौधों के बारे में बात करेंगे जो घर में लगाना शुभ होता है, लेकिन आज ये भी जानेंगे कि कौन से पौधे अशुभ होते हैं। पहला पौधा है तुलसी। हर किसी के घर में होता है, भगवान श्री हरि का निवास होता है, वातावरण में रोग फैलाने वाले कीटाणुओं का नाश करता है। और अगर तुलसी उचित स्थान पर रखें, जैसे कि उत्तर पूर्व दिशा में, तो आपके घर में लक्ष्मी का वास होता होता है। और मनी प्लांट जिस घर में होता है वहाँ पर लक्ष्मी स्थिर रहती है, लेकिन जैसे ही पत्ता पीला हो तुरंत उसे हटा दें। और मनी प्लांट जहाँ तक संभव हो आप खरीद कर भी लगा सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा चोरी करके लगाना होता है। कांटेदार पौधे, इनकी सुंदरता अलग होती है, लेकिन वास्तु की माने तो ये पौधे घर में मत लगाएं, दरार पैदा होगी। गुलाब का पौधा हर किसी की पहली पसंद है और मानसिक तनाव से मुक्त करता है जिस घर में गुलाब का पौधा होता है। वैसे लाल गेंदा का पुष्प भी अच्छा होता है। केले का पौधा जब भी लगाइए घर के पीछे लगाइए, घर के सामने भूल कर भी ना लगाएं। केले के पत्तों से स्वागत भी किया जाता है, पूजा पाठ में भी होता है, जीवन में खुशियां बढ़ाता है, धन बढ़ाता है। खिले हुए फूल आप हर दिन अगर अपने घर में व्यवसाय स्थल पर खिले हुए फूल रखते हैं तो आपके सकारात्मक ऊर्जा भी आती है, धन भी आता है। और मुरझाए हुए फूल कभी ना रखें। छोटे पौधे जैसे कि धनिया है, पुदीना है, हरी मिर्च के पौधे हैं, ये आप घर में लगा सकते हैं, इससे कीड़े मकोड़े भी परेशान नहीं करेंगे। बिल्वपत्र के पौधे, जो कि भगवान शिव को बिल्वपत्र बहुत प्रिय है और इसका पौधा जब भी लगाइए अपने घर के सामने लगाइए, यानी घर के सामने बेल का पौधा और पीछे केले का वृक्ष। और फिर देखिए कैसे पीढ़ी दर पीढ़ी माँ लक्ष्मी आपके घर में निवास करती है। समी का पौधा, वैसे तो समी का पौधा अपने घर में बगीचे में आप लगा सकते हैं और जहाँ घर से आप निकलते हुए बाहर, जैसे घर से बाहर निकलते हैं तो दाहिनी तरफ लगाइए तो फिर आपके लिए बढ़िया रहेगा। समी का पौधा याद रखिए। और शाम के समय तेल का दीपक जलाइएगा। अनार का पौधा घर के सामने मुख्य दरवाजे पर लगाने से दाहिने तरफ लोग बीमार कम पड़ते हैं आपके घर में। एलोवेरा का पौधा आप लगा सकते हैं। हल्दी का पौधा लगाने से निगेटिविटी दूर होती है, नज़र दोष नहीं लगता। और पीपल का पौधा भूल कर भी घर में ना लगाएं, जब भी लगाएं घर से बाहर लगाएं, रोड किनारे। और नीम का पौधा, वैसे तो आंगन में कहा जाता है नीम का पौधा लगाने, लेकिन हर किसी को नहीं धारता, तो इसलिए ज़रा सावधान। आम का पौधा आंगन में भूल कर भी मत लगाएं, नहीं तो वंश वृद्धि नहीं होगी, तरक्की नहीं होगी, परेशानी में पड़ जाइएगा। क्योंकि फलदार पौधे आंगन में नहीं लगाना चाहिए, तो आप इसको बगीचा में लगा सकते हैं, थोड़े हटके लगा सकते हैं। हल्दी का पौधा वैसे आप अपने घर में गमले में लगा सकते हैं, मार्केट में मिल जाएगा। अगर आप लगा लेते हैं तो नज़र दोष से बचे रहेंगे, कभी किसी का टोना टोटका तांत्रिक क्रियाएं आप पर असर नहीं करेगी और धन की देवी लक्ष्मी भी प्रसन्न रहेगी। हर हर महादेव।